इस प्राव्रम को सॉल करते हैं, question क्या कहता है, the average of 9 number is 30, the average of first 5 number is 25 and that of last 3 number is 35, what is the 6th number, question क्या कह रहा है, average है 9 number का, 9 numbers है, उनका average कितना है, 30 है, और first 5 numbers का average दे रखा है 25 और last के 3 numbers का average दे रखा है 35, हमसे question में पूछता है कि 6th number क्या होगा, तो अगर हम sum निकालना चाहते हैं, कि total 9 numbers का कितना sum होगा, तो 9 into 30, that turn out to be 270, यह हो गया total sum और हमने वो कास निकाल लिया, क्योंकि 9 number का average जो है 30 है, तो हमने sum निकाल लिया, इसी तरीके से हम sum find out कर लेंगे, first 5 numbers का, ठीक है, वो कितना हो जाएगा, 5 into 25, 5 into 25, that is 125, sum हो जाएगा 5 numbers का, उसी तरीके से sum of last 3 numbers, ठीक है, sum of last 3 numbers कितना हो जाएगा, 3 into 35, और वो कितने के बराबर हो जाएगा, 105 के बराबर हो जाएगा, ठीक है, यह हमें मिल गया, अब हमें क्या पता है, sum पता है, 9 digits का, 9 numbers का, और 3, first 5 का, और last 3 का, अगर हम इस 9 number के sum में minus कर दें, sum of 5 digits, plus sum of last 3 digits, तो हमें क्या, कौन सा number मिल जाएगा, 6 number मिल जाएगा, आईगे यह value put up कर देते हैं, यहाँ sum of 9 digits कितना है, 270 है, minus, 125 है 5 digits का sum, plus 105 है 3 digits का sum, तो यह 270 minus 230, जो बराबर हो जाता है कितना, 40 के, it means, जो 6 number निकल के आ रहा है, question के हिसाप से वो क्या है, 40, option 3, 40, इस question का सही answer है, जो यह झाल, जो झाल, जो झाल, जो झाल, जो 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 क्या है… झाल झाल